एक एनिमल सिस्टम में इतनी तरह की वैरायटी है, तो क्या लगता है तो क्या लगता है कि इस पूरी दुनिया में, पूरे लिविंग वर्ल्ड में जो पूरा बायोलॉजिकल सिस्टम है, उसमें कितने तरह के जीव जंतु होंगे, कितना classification संभव है।
इसीलिए क्यों हम लोग
जिनके द्वारा ये शुरुआत हुई उनको हम लोग कहते हैं father of zoology, father of biology, और वहीं से शुरू होती है classification, टैक्सोनॉमी। इसीलिए उन्हें हम फाउंडर ऑफ टेक्सोनॉमी के नाम से भी जानते हैं।
है उनका क्या नाम है उनका?
द ग्रीक फिलोसोफर अरिस्टोटल, इन्होंने ही शुरुआत की कि लॉजिक से biology की तरफ मूव किया जाए और इनको समझा जाए कि जो लिविंग वर्ल्ड है इसमें कितने तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, कैसे कैसे इनको समझा जा सकता है, कैसे क्लासीफाई किया जा सकता है। तो इनके अनुसार इन्होंने दो भागों में पूरी दुनिया को बांटा, एक प्लांट और दूसरा एनिमल। उन्होंने कहा कि मॉर्फोलॉजी के कैरेक्टर के आधार पर जब भी classification होता है तो हमेशा हम लोग लिखते हैं ऑन द बेसिस ऑफ, मतलब classification का कोई तो तरीका होगा, कोई तो बेसिस होगा। तो जब भी classification होता है तो हमेशा ध्यान में रखना है उस classification का कोई न कोई बेसिक यूनिट जरूर होगा। इस classification में जो बेसिक यूनिट था वो था मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, सिमिलरिटी, कितना सिमिलर है उसका मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर कैसा है। तो फिर जो प्लांट और एनिमल हुए उनको दो भागों में बांटा गया कि प्लांट में कितने तरह की चीजें हैं और एनिमल में कितने तरह की चीजें हैं। दो भाग तो पहले से ही पूरी दुनिया लिविंग वर्ल्ड को प्लांट और एनिमल में डिवाइड कर दिया गया। अब प्लांट कितने तरह के हो सकते हैं, तो कहा गया या तो कोई प्लांट छोटा हो सकता है जिसको हम लोग हर्ब कहेंगे, उससे बड़ा हो सकता है जिसको हम लोग श्रब कहेंगे, या उससे भी बड़ा हो सकता है जिसको हम लोग ट्री कहेंगे। अब एनिमल की बात करें, क्या एनिमल में भी कोई classification था? बिल्कुल था। एनिमल के classification में दो तर्क दिया गया, या तो एनिमल रेड ब्लडेड हो सकता है, एक ऐसा एनिमल जिसके पास रेड ब्लड हो, और एक ऐसा एनिमल जिसके पास रेड ब्लड नहीं हो। आप कमेंट सेक्शन में जरूर हमें बताएं कि आपको पता है कि ऐसे कितने ऑर्गेनिज्म हैं, ऐसे कितने लिविंग सिस्टम हैं जिनके पास रेड ब्लड नहीं होता। जिसके पास रेड ब्लड होता है उसमें से सबसे पहला एग्जाम्पल हम लोग खुद का ले सकते हैं, और जिनमें नहीं होता है उनमें अलग-अलग तरह के जीव जंतु हैं, अलग-अलग लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं। जैसे कि देखिए वॉयलेट कलर का ब्लड होता है किसमें, आपका जो पेन वॉर्म होता है या जो पीनट वॉर्म होता है, इसमें आपका वॉयलेट कलर का ब्लड होता है। अगर हम लोग ग्रीन ब्लड की बात करें तो जो आपका सेगमेंटेड वॉर्म है, कुछ सेगमेंटेड वॉर्म, लीच, इन सब में कैसा होता है, ग्रीन कलर का ब्लड होता है। अगर हम लोग खुद की बात करें तो हम लोगों के पास रेड कलर का ब्लड होता है। और अगर हम लोग कुछ ऑक्टोपस की बात करें।
और स्क्विड की बात करें तो उसमें ब्लू कलर का ब्लड होता है। तो इसीलिए पूरी दुनिया को लिविंग वर्ल्ड में जो एनिमल सिस्टम था उसको दो भागों में बांट दिया गया, एक वो सिस्टम जिसके पास रेड ब्लड होता है और एक वो सिस्टम जिसके पास रेड ब्लड नहीं होता है। अब इनके बाद ये सिस्टम बहुत दिनों तक नहीं चला। क्यों नहीं चला? क्योंकि अगर एक ही सिस्टम में, एक एनिमल सिस्टम में इतनी तरह की वैरायटी है तो क्या लगता है कि इस पूरी दुनिया में, पूरे लिविंग वर्ल्ड में जो पूरा बायोलॉजिकल सिस्टम है इसमें कितने तरह के जीव जंतु होंगे, कितना classification संभव है। तो तकरीबन 2000 सालों तक ये classification चला, तकरीबन 2000 सालों तक। लेकिन इस classification को रिप्लेस किया गया कार्ल लिनियस सर के द्वारा, जब उन्होंने कहा कि इनमें और भी चीजें शामिल की जा सकती है, इसको और भी क्लासीफाई किया जा सकता है, और उन्होंने दिया टू Kingdom classification. किनके बेसिस पर? उनका बेसिस क्या था? न्यूट्रिशन और लोकोमोशन। लेकिन सवाल यह है कि इनका भी दो ही सिस्टम रहा, plant kingdom और animal kingdom, तो फिर अंतर एनिमल।
सिस्टम था प्लांट और क्या है?
अंतर यह है, इन्होंने उसको और डीप स्टडी किया और इसको अलग-अलग हायरार्की में बांट दिया कि डोमेन होगा, किंगडम होगा, फाइलम होगा, क्लास होगा, ऑर्डर होगा, फैमिली होगा, जीनस होगा, स्पीसीज होगा। ये जो classification का हायरार्की है ये कार्ल लिनियस सर के द्वारा दिया गया। लेकिन जब इसमें भी स्टडी किया गया, जब लोगों ने इसको पढ़ना शुरू किया, जब इसको यूज करना शुरू किया, ऐसी चीजें पाई गई जो ये डिस्क्राइब नहीं कर पाता था, ये सिस्टम जिसको डिस्क्राइब नहीं करता था, इसीलिए इसे इनएडिक्वेट पाया गया, इनसफिशिएंट फॉर पर्पस। जिस पर्पस के लिए बनाया गया था, किस पर्पस के लिए कि पूरे लिविंग वर्ल्ड को समझना है, बायोलॉजिकल सिस्टम को समझना है, इस धरती पे जीवन को समझना है, उस पर्पस के लिए ये एकदम सफिशिएंट नहीं हो पाया।
थी इसमें तो क्या?
कमी क्या था? ये नहीं बता पा रहा था ये सिस्टम कि यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक में कौन सा ऑर्गेनिज्म यूकैरियोटिक ओरिजिन का है और कौन सा ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक ओरिजिन का है। ये सिस्टम इस बात की पुष्टि नहीं कर पा रहा था। दूसरा कि कौन सा ऑर्गेनिज्म यूनिसेलुलर है और कौन सा ऑर्गेनिज्म मल्टीसेलुलर है, इस बात का भी प्रमाण ये टू Kingdom classification नहीं दे पा रहा था। कौन सा प्लांट फोटोसिंथेटिक है या कौन सा ऑर्गेनिज्म फोटोसिंथेटिक है, कौन सा ऑर्गेनिज्म नॉन फोटोसिंथेटिक है, इसका प्रमाण भी, इसका डिस्क्रिप्शन भी ये सिस्टम नहीं दे रहा था। तब 1969 में R.H.Whittaker सर ने एक नया classification दिया जिसे हम लोग कहते हैं फाइव Kingdom classification, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं मोनेरा, Protista, फंगस, प्लांट और एनिमल। तो इनका classification का बेसिस क्या था?
कि वो प्रोकैरियोटिक है, यूकैरियोटिक है। जो चीजें उनमें इनसफिशियंट था, जिसको वो डिस्क्राइब नहीं कर पा रहे थे, उन चीजों को एड ऑन किया गया और एक नया classification आया। फिर उसका बेसिस क्या था? थैलस ऑर्गेनाइजेशन, कि वो यूनिसेलुलर है, मल्टीसेलुलर है, क्या है बेसिस, ऑर्गेनाइजेशन क्या है, बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है, mode of nutrition, reproduction और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, इन पांचों कैरेक्टर के आधार पर फाइव Kingdom classification दिया गया।
लेते हैं जल्दी से।
तो मान लीजिए ये आपका ऑर्गेनिज्म है, अब हम लोग classification करना शुरू करेंगे। तो पहला जो है स्ट्रक्चर ऑफ सेल, सेल के स्ट्रक्चर के आधार पर उसको क्लासिफाई करेंगे। या तो वो प्रोकैरियोटिक हो सकता है या तो वो यूकैरियोटिक हो सकता है। पहला classification का पहला बेसिस जो हमने लगाया वो क्या था, या तो प्रोकैरियोटिक हो सकता है या तो यूकैरियोटिक हो सकता है। अगर वो प्रोकैरियोटिक है तो उसको हम लोगों ने मोनेरा कहा, और मोस्टली जो सारे प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं और प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो मोनेरा में जो ग्रुप आया वो क्या था, सभी यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म जो हैं वो कहाँ रहेंगे, मोनेरा में रहेंगे। फिर हर कोई समय के साथ विकास करता है, डेवलप करता है। ये प्रोकैरियोटिक सेल, प्रो मतलब होता है पुराना, कैरियन मतलब होता है न्यूक्लियस। तो प्रोकैरियोटिक मतलब एक ऐसा सेल जिसमें पुराना न्यूक्लियस हो, जिसको न्यूक्लियोइड कहते हैं, उसमें न्यूक्लियस था ही नहीं, एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस उसमें नहीं था। समय के साथ इन्होंने भी खुद को बदला, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म आया जिसके पास एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस था और वो अच्छे से ऑर्गेनेल को कैरी कर रहे थे, डबल मेम्ब्रेनर स्ट्रक्चर थे उसके पास, उसको कहा गया यूकैरियोट। यू मतलब होता है नया, कैरियन मतलब न्यूक्लियस। एक ऐसा ऑर्गेनिज्म, एक ऐसा सेल जिसके पास नया न्यूक्लियस था, एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस था। अब ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में सबसे आसानी से दिखने वाला जो चीज था वो क्या था, मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर, जैसे हम सब आसपास में देख रहे हैं। तो यूकैरियोटिक चीजों में, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में सबसे आसानी से ऑब्जर्व करने वाला जो कैरेक्टर था वो था मल्टीसेलुलर का होना। अब जब मल्टीसेलुलर हो गया, ये यूकैरियोटिक क्या हुआ, मल्टीसेलुलर कैरेक्टर को ऑब्जर्व किया गया। अब इस मल्टीसेलुलर कैरेक्टर में ऑब्जर्व किया गया कि एक ऐसा कैरेक्टर है, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके पास सेल वॉल है और एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके पास सेल वॉल नहीं है। दो तरह का ऑर्गेनिज्म मल्टीसेलुलर में हुआ। अब जिसके पास सेल वॉल था, देखा गया कि उसमें कुछ जो हैं वो खुद से खाना बनाते हैं, ऑटोट्रॉपिक है, अपना भोजन की व्यवस्था वो खुद ही करते हैं, ऑटोट्रॉपिक हो गया। और देखा गया कि जो सेल वॉल के साथ थे उसके पास सेल वॉल भी था, मल्टीसेलुलर भी था, लेकिन उसका नेचर जो था, mode of nutrition जो था वो हेटेरोट्रॉपिक था, यानी कि वो अपना खाना खुद नहीं बनाते थे। तो जो ऑटोट्रॉपिक था उसको नाम दिया गया Plantae, यानी कि प्लांट जो फोटो ऑटोट्रॉप है। और जो मल्टीसेलुलर के साथ साथ सेल वॉल के साथ भी था और हेटेरोट्रॉपिक था उसको कहा गया फंगस।
अब बच गया हमारे पास क्या, विदाउट सेल वॉल, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसे मल्टी सेलुलर तो था, सेल वॉल नहीं था, उसको कहा गया Animalia. ये सिस्टम तो बहुत अच्छा था हमारा, मोनेरा हो गया, प्लांट हो गया, फंगस हो गया और Animalia भी हो गया। लेकिन जब इसमें और कैरेक्टर को स्टडी किया गया, जब देखा गया, तो जो यूनिसेलुलर थे, जो एक सेल वाला थे, जो जिसे हम लोग पहले कह रहे थे कि सारे यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक होते हैं, मोनेरा कहते हैं, लेकिन जब इस कैरेक्टर को ऑब्जर्व किया गया और इसमें डीपली देखा गया तो इसमें पाया गया कि बहुत से ऐसे एनिमल हैं जिसमें कैरेक्टर है एनिमल का है, यूकैरियोट भी है, लेकिन उसमें मल्टी सेलुलर का कैरेक्टर नहीं है। वो क्या है, यूनिसेलुलर है। तो बहुत से एनिमल थे यूनिसेलुलर, बहुत से फंगस थे जो यूनिसेलुलर थे, बहुत से प्लांट थे जो यूनिसेलुलर थे। मतलब ये विकास की उस सीढ़ी को दर्शाता है कि जब प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक में कन्वर्ट हुआ होगा तो वो तुरंत से मल्टीसेलुलर में कन्वर्ट नहीं हुआ होगा। शुरुआत में वो यूनिसेलुलर जरूर बना होगा और यूनिसेलुलर पहले डेवलप किया होगा, इसके बाद फिर मल्टीसेलुलर की तरफ वो बढ़ा होगा। तो वो जितना यूनिसेलुलर कैरेक्टर थे इधर, प्लांट का यूनिसेलुलर, फंगस का यूनिसेलुलर और Animalia का जो यूनिसेलुलर मेम्ब्रेन थे, उसको एक अलग डोमेन में लाया गया, एक अलग किंगडम में लाया गया, जिसको हम लोगों ने नाम दिया प्रोटिस्ट। और तब जाके ये पूरा होता है जर्नी फाइव Kingdom classification का। इसका कैरेक्टर क्या होगा, ना तो इसमें प्लांट का कैरेक्टर आएगा, ना तो एनिमल का कैरेक्टर आएगा, ना ही फंगस का कैरेक्टर आएगा, स्पेशली सिंगली अगर हम लोग कहें कि अलग तौर पर। लेकिन इसमें सबका कैरेक्टर आ सकता है, हो सकता है वो प्लांट हो, हो सकता है वो एनिमल हो, हो सकता है फंगस हो। इसीलिए इसका कैरेक्टर बस सिंपल दो शब्दों में हम लोग खत्म करेंगे कि ये यूनिसेलुलर होगा और यूकैरियोट होगा। यहां से हम लोग को विकास की वो सीढ़ी देखने को मिलेगा। यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक को हम लोग मोनेरा कहते हैं। जब ये खुद को डेवलप किया तो ये यूनिसेलुलर रहने लगा, तो एकदम से मल्टीसेलुलर नहीं बन गया था। जैसे ही डेवलप किया, पहले यूनिसेलुलर था, पहले वो अकेले रहता था, डेवलप करना शुरू किया, कैरेक्टर को डेवलप करना शुरू किया, और उसी सभी यूनिसेलुलर यूकैरियोट को हम लोग कहते हैं प्रोटिस्ट। और जब ये मल्टीसेलुलर में कन्वर्ट हुआ तो उसमें सेल वॉल बने, सेल वॉल के साथ कुछ बिना सेल वॉल के थे जिसको एनिमल कहते हैं, जिसमें सेल वॉल था उसमें दो तरह का कैरेक्टर डेवलप हुए, एक ऑटोट्रॉपिक था जिसको हम लोग प्लांट कहते हैं और एक हेटरोट्रॉपिक जिसको हम लोग फंगस कहते हैं। तो ये था आपका फाइव Kingdom classification. अगर हम लोग जब प्लांट में bacteria, blue green algae, fungus, mosses, fern, gymnosperm और एंजियोस्पर्म, ये सारे कहाँ थे? प्लांट में थे। लेकिन जब नया classification आया तो Protista के अंदर वो सभी यूनिसेलुलर कैरेक्टर आ गए, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला, ये दो ऐसे प्लांट हैं जो यूनिसेलुलर हैं। क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला ये दोनों क्या है? यूनिसेलुलर हैं, इस वजह से ये Protista में आ गया। उसी तरह से पारामीशियम और अमीबा यूनिसेलुलर हैं, एनिमल है, इसीलिए कहाँ आ गया? ये Protista में आ गया।
तो क्या है, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को हम लोग कहेंगे मोनेरा, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को हम लोग कहेंगे Protista, मल्टीसेलुलर होगा, यूकैरियोटिक होगा, हेटेरोट्रॉपिक नेचर में होगा और सेल वॉल तो होगा लेकिन सेलुलोज का नहीं होगा, किसका होगा, काइटिन का होगा, उसको हम लोग कहेंगे फंगस। और जो मल्टीसेलुलर होगा यूकैरियोटिक भी होगा, फोटोसिंथेटिक भी होगा, लेकिन सेल वॉल जो होगा उसका सेलुलोज को होगा, उसको हम लोग कहेंगे प्लांट। और जिसमें सेल वॉल नहीं होगा, मल्टीसेलुलर होगा, हेटेरोट्रॉपिक होगा, उसको हम लोग कहेंगे एनिमल। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखते रहिए। यहाँ जो मेरे पास लिस्ट है उसमें 10 एग्जाम को हमने इंक्लूड किया। ये सिलेबस वैसा है कि बायोटेक्नोलॉजी स्ट्रीम के बच्चे इसको आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। आईसीएमआर एक्चुअली नाम से ही लगता है ये मेडिकल रिसर्च के लिए बनाया गया है, लेकिन इसमें रेस्ट्रिक्शन ऐसा नहीं है कि आप नहीं भर सकते, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हर लाइफ साइंस का हर स्ट्रीम इसके लिए एलिजिबल है। लिया कि तकरीबन 10 तरह के ऐसे एग्जाम हैं जो एमएससी एडमिशन के लिए होते हैं फेलोशिप के साथ, या NET-JRF का एग्जाम है।